एक बात बताइए, जो बंदा अपने आप को पांचवी पास बता रहा है, वो तीन बॉर्डर कैसे फांग के आ गई?
बिल्कुल।
और वो भी चार बच्चों के साथ अकेली नहीं है। किसने हेल्प की उसकी? चार बच्चे होने के बाद लेडीज में इतनी गुंजाइश कहाँ रह जाती है कि वो फिर से प्यार करे, बच्चों में से ही फुर्सत ना रहती। इसका कैसा प्यार है जो उमड़ उमड़ के आ रहा है बुढ़ापे में भी? क्या है, अपने से आधी उम्र के बच्चे के साथ प्यार कर रही है ये? ये प्यार है? फीलिंग देखो बच्चों की यहाँ पे आके कभी रऊपुरा में आस पड़ोस की कि भाभी है कैसी है, जहर मर जाओ चाट के।
इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं Mithilesh जी। आजकल Social Media पर आपकी बहुत चर्चा है, ऐसा क्या कह दिया आपने Sachin को, इतनी चर्चा हो रही है आपकी?
जी मैंने ऐसा तो कुछ नहीं कहा, गुस्से में जो शब्द निकले बस वो वायरल हो गए।
तो ये गुस्सा कायम है या थोड़ी देर का था?
नहीं, गुस्सा तो कायम है, <laughs> बाकी न्यूज़ देख देख के कभी ज़्यादा हो जाता, कभी हंसी भी आ जाती है।
नहीं तो ये ये ऐसा क्या कह दिया कि उन लोगों को भी गुस्सा आने लगा?
मैंने बोला था क्या है Sachin में, Lappu Sa Sachin, झींगड़ सा लड़का, बोलना या पे आवे ना, बोलिए पावे ना, और कभी बोलने की कोशिश करे तो seema haider हाथ पकड़ ले और मुंह पे हाथ रख दे। ये प्यार है? ये प्यार नहीं है, ये छिचोरपंती है।
तो ये इस तरीके का आपको आखिर क्यों लगता है? क्योंकि गांव पड़ोस के भी लोगों से हमारी बात हो रही है तो ज्यादातर लोग कहते हैं कि ठीक है, अब आ गई आ गई पाकिस्तान से, रहेगी हमारी बहू की तरह। तो आपको डाउट क्यों है? और ऐसा ही डाउट कुछ एजेंसी वालों को भी हुआ।
एक बात बताइए, जो बंदा अपने आप को पांचवी पास बता रहा है, वो तीन बॉर्डर कैसे फांग के आ गई?
बिल्कुल।
और वो भी चार बच्चों के साथ अकेली नहीं है। किसने हेल्प की उसकी?
बिल्कुल।
जांच एजेंसियों को पता भी नहीं है। दो महीने से वो हमारे रबूपुरा में रह रही है। अगर वो आधार कार्ड चेंज करवाने के लिए नहीं जाती तो शायद धन्यवाद है उन वकील साहब का, बुलंदशहर वालों का, जिन्होंने ये न्यूज़ दी पुलिस में कि हाँ जी यहाँ पे एक पाकिस्तान से महिला आई है। क्या पता पड़ रहा था यहाँ पे कुछ भी होता। और जो पांचवी पास बता रही है मैं बारहवीं पास हूँ, मुझसे हरिद्वार से नहीं आया गया कल यहाँ पे, तो वो पांचवी पास कह रही है एक रूम में बंद रहती थी, बंद रहती थी तो रूम खुला तो ऐसी भागी तू कि तीन बॉर्डर लांग आई। भैया बड़ी एक्सपर्ट है तू तो, हम पे तो ना भागा जा रहा है इतना। और चार बच्चों को लेके भागिया बेचारे हैदर के परिवार तू बर्बाद कर आई। क्या सोच के आई भैया? प्यार प्यार इसी को कहते हैं। चार बच्चे होने के बाद लेडीज में इतनी गुंजाइश कहाँ रह जाती है कि वो फिर से प्यार करे, बच्चों में से ही फुर्सत ना रहती। इसका कैसा प्यार है जो उमड़ उमड़ के आ रहा है बुढ़ापे में भी? क्या है, अपने से आधी उम्र के बच्चे के साथ प्यार कर रही है ये।
और वो तो ये बार बार कहती है कि मैंने जो ऑनलाइन गेमिंग थी इसके ज़रिए फिर प्रेम हुआ और इसीलिए मैंने अपना पूरा संसार देश छोड़ने का फैसला किया। लेकिन बाकी के लोग भले ही यकीन कर लें घर परिवार के, आपको यकीन नहीं होता। और वो डाउट का जो पॉइंट है आपके लिए वो Sachin है।
डाउट का पॉइंट तो Sachin है ही, लेकिन मेन चीज एक बात बताइए, जो ओरिजिनल चिकन खिला रहा है बंदा सऊदी से बैठ के अपने पैसे भेज रहा है, उससे तो तुझे प्यार हुआ नहीं। गेम में पबजी डिनर खिला रहा है वो जो कि चिकन, उससे तेरे को बड़ा प्यार उमड़ा। कह रही है रूम में से बाहर नहीं जाती, पाकिस्तान दिखाती थी मैं फोन पे, कहाँ दिखाती थी पाकिस्तान? क्या रूम में ही था पूरा पाकिस्तान? इसका उसमें किराना के स्टोर में था पाकिस्तान, वो हिंदुस्तान, ये अपने स्टोर में हिंदुस्तान दिखाता था, वो वहाँ पे पाकिस्तान दिखाती थी रूम में। ये प्यार है। फीलिंग देखो बच्चों की यहाँ पे आके कभी रऊपुरा में आस पड़ोस की कि भाभी है कैसी है, जहर मर जाओ चाट के। Sachin को थोड़ी आई है, तुमको आई हो। बुढ़ों के भी दिए जल रहे हैं भैया प्यार में, बुढ़े भी कह रहे अरे आ गई प्यार में रहन दो। अरे क्यों हमारे यहाँ के पब्लिक है बिगाड़ रहे हो, वैसे ही बहुत बिगड़ी हुई है, सुधर जान दो थोड़ा सा।
तो ये आपको जो डाउट हो रहा है सिर्फ Seema पर ही नहीं हो रहा है, Sachin पर भी हो रहा है कि वो तो कहीं से काबिल नहीं, आपको ऐसा लगता है?
बिल्कुल लगता है। देखिए भैया, अगर एग्जाम्पल दें, कहती है कि मैं पीड़ित थी वहाँ पे, मुझे टॉर्चर करता था इधर। जो बंदा चार साल से आपके पास नहीं है वो टॉर्चर क्या फोन पे कर देगा? जितना तू Sachin से बात करती थी उतना तू हैदर से प्यार करती, या हैदर से फोन करती तो काय को टॉर्चर करता? और इतनी दूर से टॉर्चर कर ही कैसे देगा कोई? सऊदी से वो पाकिस्तान में कैसे टॉर्चर कर सकता है? दूसरा, दिन भर फोन पे, दिन भर इंस्टा पे, फिर तेरे जब प्यार था तो तू सीधे रास्ते से आती, कहती कि मुझे प्यार है, थाने में आके खड़ी होती, मैं पाकिस्तान से आई हूँ जी, मुझे Sachin से प्यार है, मैं दुखी हूँ तो मैं अगर कहीं जाऊंगी प्यार में भी या भाग के ए टू जेड कुछ भी, तो मैं दूसरा बंदा ऐसा देखूंगी कि जहां मुझे टाइम से दो रोटी मिले, चैन की सुकून की जिंदगी मिले। क्या है Sachin में? फिर वही वाली बात आती है, <laughs> लप्पू सा लड़का।
कौन सी?
देखो ना तो उसके पास घर है, ठीक है, ना उसकी कोई सैलरी है। जो बंदा सत्तर हजार या चालीस हजार में तेरी पूर्ति नहीं डाल पाया, वो सात हजार में डाल देगा क्या? नहीं डाल सकता। Sachin भी अभी खुश हो रहा है एकदम, कहते हैं ना कि लंगूर के हाथ मिठाई लग गई, तो वो वाला आलम हो रहा है Sachin का भी। अभी तो वो इतना खुश है कि भैया बहू मिल गई, बालक मिल गए, करे कराए बिना मेहनत के। एग्जाम्पल एग्जाम्पल सेट कर रही है आने वाली पीढ़ियों के लिए कि भैया जाओ, अब का ये काई चीज की जरूरत ना है, कोई भी जाओ एक मांग भरो और बहू उठा लाओ। यही तो एग्जाम्पल सेट कर रही है आने वाली पीढ़ी के लिए।
तो आपको लगता है कि ये ट्रेंड गलत है, तो इससे क्या आपको लगता है क्या साइड इफेक्ट्स ऐसे हो जाएंगे इस एग्जाम्पल से?
बताया ना, बच्चों की फीलिंग देखो राउपुरा में जाके, आपके न्यूज़ चैनल के ही माध्यम से देख रही हूँ मैं भी। भाभी कैसी लगी है? देखिए भाभी, देखिए कैसी है, जहर। अच्छा हो जाएगी, चाट के मर जातो तो जहर लग रही तो। खाना खायो? अभी ना खायो, अभी तो दूर से ही देखिए।
तो ये फीलिंग आ रही है बच्चों में। क्या होगा हमारे यहाँ का? भाग तो हमारे यहाँ से वैसे भी लड़कियाँ पहले से रही थी, लेकिन seema haider के आने से जो अंजू दो साल से ट्राई कर रही थी वीज़ा के लिए, ये seema haider होते ही एकदम लाइट के भैया उसे दस दिन के अंदर वीज़ा मिल गया, वो भी भाग गई बंदरिया की तरह उछल के अपने जवान बच्चों को छोड़ के, नालायक औरत। और दूसरा, क्या ये अपने बच्चों के आगे उसके बच्चे बोल पाएंगे किसी के आगे? बेटी है उसकी पंद्रह साल की, बोलने देगा समाज उसको? ये जो उछलती डोल रही है बंदरिया सीमा, इसके तीन तीन बेटियां हैं, ग्यारह साल की इसकी भी बेटी है, क्या एग्जाम्पल दे रही है? क्या कहते हैं पहली गुरु माँ होती है बच्चों की, क्या सिखा रही है अपने बच्चों को कि भैया तू भी शादी करियो, निगाह करियो और फिर भाग जाइयो चार बच्चे लेके। ये एग्जाम्पल देगी? हमारे यहाँ पे मिनी पाकिस्तान थोड़ी बनाना है हमको, हिंदुस्तान है, हिंदुस्तान ही रहने दो, क्षमा करो भैया। और मैं तो कह रही हूँ जांच एजेंसियों भी जल्दी जल्दी जांच करो, इसे पैक करो डिब्बे में और भड़ाम करके फेंक दो पाकिस्तान में।
यानी आपको डाउट हो रहा है कि ये किसी साजिश के तहत पाकिस्तान से इंडिया आई होगी?
बिल्कुल, बिना साजिश के तहत आती तो सीधे रास्ते से आती और आके अपना यहाँ पे कहती कि भाई मैं ऐसे ऐसे आई हूँ।
हम्म।
हैदर से भी इसने प्यार किया मिस कॉल पे, इससे पबजी में किया, अभी कोई और आ जाएगा तो उससे कर लेगी, क्या नुकसान जा रहा है? और इस बात की गारंटी कौन ले रहा है? हमारे यहाँ पे कोई मीडिया ले रही है या जांच एजेंसी ले रही है, आस पड़ोस ले रहा है, या फिर उसकी फैमिली ले रही है? क्या seema haider अकेली आई है अपने बच्चों के साथ? जब seema haider का ही नहीं पता था दो महीने तक, तो उसके साथ कोई आया होगा, इस बात की कौन गारंटी ले रहा है? किसी को पता है? किसी को नहीं पता। पता नहीं क्या समझा है। ap singh कह रहे हैं भैया बम आते थे, गोला बारूद आते थे, डोली आई है अपनाओ। अरे डोली चार चार <laughs> चार चार बच्चों को भी लेके आई है भैया। यहाँ देखो, क्या ap singh का बच्चा अगर ऐसे ही ले आता तो वो मंजूर करते अपने घर में?
जी बढ़िया।
नॉर्मल सी बात है, कोई भी सम्मानित व्यक्ति ये मंजूर करेगा क्या उसकी बहू तो आए लेकिन पहले से ही चार बच्चे लेके आए?